नमस्कार, हाल ही में स्पेन अंतराष्टिय सौर गठ बंधन में सदस्य के रूप में शामिल हुआ है यह अंतराष्टिय सौर गठ बंधन का 99 सदस्य देश है अंतराष्टिय सौर गठ बंधन के विशय में बात करते हैं अंतराष्टिय सौर गठबंदन की अस्थापना वर्स 2015 में पेरिस में आयोजित जलवायू परिवर्तन पर शैयुक्त रास्ट फ्रेमबर्क कन्वेंशन के 21 सम्मेलन के दोरान हुई थी। इसका मुख्यालय गुरुग्राम हर्याना में इस्थित है। इसका उद्देश जिवाश में इंधन पर निर्भरता को कम करने के लिए सौर उर्जा के उप्योग को बढ़ावा देना है। या अपने सदस्य देशों में उर्जा सुरक्षा सुनिश्चित करने और उर्जा परिवर्तन को बढ़ावा देने के साधन के रूप में सौर उर्जा प्रदोगिकियों को बढ़ावा देता है। भारत में सौर उर्जा की स्थिति समझते हैं। गलोबर एलेक्रिसिटी रिव्यू रिपोर्ट दोहजार चौबिस के अनुसार वर्ज दोहजार तैस में भारत सौर उर्जा में विश्चो का तीसरा सबसे बड़ा उतपादक देश था। भारत शिर्फ चीन और अमेरिका से पीछे रहा है। वर्ज दोहजार तैस में भारत की 5.8 प्रतिशत बिजली सौर उर्जा से उतपादित हुई है। वर्ज दोहजार पंदरह में यह हिस्सेदारी केवल 0.5 प्रतिशत ही थी। धन्यवाद।